हे गाइस, अगेन सभी का welcome है वाई डी की Editorial क्लास में। मैं हूं आपका होस्ट अमन बहल। आज सुबह के फर्स्ट Editorial से क्लास को आगे बढ़ाएंगे। Belated But Bold इसका टाइटल है। देखिए, एक इकोनॉमिक Editorial है ये, अर्थव्यवस्था पे लिखा हुआ है। अगर आप बैंक के, एसएससी के या यूपीएससी के स्टूडेंट हैं तो ऐसे आर्टिकल्स अक्सर परेशान करते हैं आपको Exam में जब जब आए हैं। तो कोशिश करना फोकस से सीखने की। कई सारे इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट्स मैं आपको बताऊंगा जो पढ़ने के लिए ज़रूरी होते हैं इन आर्टिकल्स को। साथ ही साथ थोड़ी Vocab हैवी है, लेकिन फोकस से देखोगे तो सब इजी है, है ना। सारी वोकैबुलरी और सारी ग्रामर जो भी हम सीखेंगे आप अप्लाई कर सकते हैं इस क्विज़ पे। हर रोज़ की तरह हैंड मेड क्विज़ बनाता हूँ मैं आपके लिए, ताकि जो भी आप सीखो आधे पौने घंटे में उसको लास्ट में अप्लाई करके रख सको। अब इसको कोशिश करें, वीडियो के लास्ट में सोल्यूशन मिलेगा लाइव। चलिए शुरू करें, आइए कुछ नया सीखते हैं। कह रहे Belated But Bold. बोल्ड का मतलब होता है दमदार, साहसी, हिम्मत वाला। Belated का मतलब होता है देरी से आने वाला। वर्ब की थर्ड फॉर्म है, पास्ट पार्टिसिपल एडजेक्टिव है, आप जानते हैं वी थ्री एडजेक्टिव का काम करती है, है ना। तो बी प्लस में लेट से बना हुआ वर्ड है, इसको आप डिलेड भी बोल सकते हो। कह रहा है कोई चीज़ देरी से आई है लेकिन बड़े दमदार तरीके से आई है, बहुत ही बोल्ड वो चीज़ है। अच्छा, अब किसकी बात कर रहा है? कह रहा है ऑन निर्मला's डिसइन्वेस्टमेंट पॉलिसी। बात कर रहा है हमारी फाइनेंस मिनिस्टर की डिसइन्वेस्टमेंट पॉलिसी की। अब देखो ये क्या चीज़ होती है। इन्वेस्टमेंट तो आपने सुना है ना, निवेश। डिसइन्वेस्टमेंट होता है अपने निवेश को बेच देना, सरकारी कंपनी को सेल कर देना। किसके हाथ में? पब्लिक के हाथ में। आप आईपीओ निकालोगे, लोग शेयर खरीदेंगे, पैसा सरकार को मिलेगा, सरकार अपनी हिस्सेदारी को कम करेगी, इसी को कहते हैं डिसइन्वेस्टमेंट। ये अच्छी चीज़ होती है, खराब चीज़ नहीं है, है ना। इसका एक और मीनिंग भी होता है, सिनोनिम मोनेटाइजेशन, सरकारी चीज़ों को बेच के उससे पैसा कमाना, मोनेटाइज करना। चलिए आगे बढ़े। अब इसके बढ़ते हैं टाइटल पैराग्राफ की तरफ, देखें क्या कहना चाह रहा है। उससे पहले हर रोज़ की तरह याद करवा देता हूँ मैं, एक लाइक और एक शेयर देना वीडियो को। कह रहा है execution will be critical for the strategic disinvestment policy unveiled in the budget. कह रहा है जो एग्जीक्यूशन का काम है ना, एग्जीक्यूशन के दो मीनिंग होते हैं। पहला किसी को मार देना, हत्या कर देना, किस दूसरा किसी काम को अंजाम देना, है ना, परफॉर्म करना। तो यहाँ पे मारने कटने की बात नहीं हो रही, अंजाम देने की बात हो रही है। कह रहा है अंजाम देने का जो काम है ना, एग्जीक्यूशन, वो बहुत ही क्रिटिकल होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है वो, है ना। और किसके लिए? स्ट्रेटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट पॉलिसी के लिए, हमारी रणनीति के साथ बनी हुई सरकारी कंपनियों को बेचने की जो पॉलिसी है। अच्छा, ये पॉलिसी कौन सी वाली पॉलिसी है? जो अनवेल्ड की गई, जिसकी घोषणा की गई, जिसको सबके सामने रखा गया बजट में इस साल के।
समझ गए ना? तो कह रहा है अभी पॉलिसी तो आपने बनाई है, लेकिन कैसे एग्जीक्यूट करोगे, कैसे इसको परफॉर्म करोगे इस पॉलिसी को, ये अपने आप में बहुत ही क्रिटिकल होने वाला है। सेंटेंस में देखने वाली चीज़, सब्जेक्ट आपका एग्जीक्यूशन, वर्ब आपकी विल बी अनवेल्ड, यहाँ पे पास्ट पार्टिसिपल एडजेक्टिव है, पॉलिसी के बारे में बता रहा है, वो वाली पॉलिसी जो बजट में अनवेल हुई थी, है ना। इस वर्ड को मैं समझा देता हूँ आपको कैसे बना हुआ है। वेल मतलब पर्दा, अनवेल मतलब पर्दा उठाना, है ना, हटाना। अगर किसी चीज़ का पर्दा हटा दिया तो सबके सामने आ गई, तो एक्सपोज हो गई, या फिर वो होगी रिवील, है ना, उसका भंडाफोड़ हो गया। दोनों तीनों चारों वर्ड्स एक दूसरे के सिनोनिम्स। चलिए शुरू करते हैं एक समरी के साथ। समरी ये है कि हमारी मोदी सरकार ने सरकारी कंपनियों को बेचने का फैसला किया है, है ना, बहुत सारी। और ये बेचेंगे किसको? आपको और हमें। हम इनके शेयर खरीदेंगे और सरकार को मिलेगा पैसा ताकि वो उसको देश के जो है विकास में लगाए। हमारा आर्टिकल क्या कह रहा है? कह रहा है यही काम जरूरी होता है किसी भी देश को डेवलप करने के लिए। सारा वेस्टर्न वर्ल्ड यही काम करके आज डेवलप हुआ हुआ है। जब जब सरकार ने सरकारी कंपनियों को प्राइवेट हाथों में दिया है तब तब देश में तरक्की आई है, है ना। कह रहा है शॉर्ट टर्म में इसके कुछ नुकसान देखने में लगेंगे, लेकिन लॉन्ग टर्म में देश का बहुत भला होगा इस डिसीजन से। आर्टिकल कह रहा है कि ये डिसीजन पहले ही आ जाना चाहिए था, लेकिन लेट आया, फिर भी हम इसका वेलकम करते हैं। सरकार की प्रशंसा कर रहे हैं। अपलोडिंग आज की टोन है, इसको आप लॉडेटरी भी बोलते हैं, प्रशंसा करने वाली, है ना। चलिए शुरू करें। आई थिंक समझ गए होंगे, अब इसको डिटेल में देखते हैं। अ, एक और चीज़, अगर इंग्लिश को शुरू करना चाहते हो बेसिक से, चाहते हो कि छः महीने बाद जो एग्जाम्स हों वहाँ पे इंग्लिश आपका स्ट्रॉन्ग सेक्शन हो, तो आपको सिर्फ एक ही काम करना है, दो वीक में इस ग्रामर प्लेलिस्ट को पूरा करना है जो मिलेगी आपको चैनल के होम पेज पे। फ्री ऑफ कॉस्ट ग्रामर दे रहा हूँ मैं आपको, पेड कंटेंट जैसी है लेकिन सबका भला हो इस हिसाब से रखी हुई है मैंने। इसको आप पूरा करें, नोट्स बनाएं और सीखें। दो वीक में आप अपना इंग्लिश का गेम चेंज कर सकते हैं, है ना। Complete English grammar for all complete exams. इसी के नीचे मिलेंगी आपको पेड कंटेंट की दो प्लेलिस्ट, एक एसएससी एक बैंक्स, दोनों में साठ साठ वीडियोज़ हैं। अ, हर वीक और वीडियोज़ भी आ रही हैं। इन वीडियोज़ में आपको सिखाता हूँ कैसे एग्जाम को अप्रोच करना है, कैसे क्लोज टेस्ट को, आरसी को, पीक्यूआरएस को, है ना, हर चीज़ को देखना है। अ, आप मेंबर बन के इन वीडियोज़ को देख सकते हैं। पेड मेंबर बनने के लिए ज्वाइन बटन पर प्रेस करें और हाँ, इस वीडियो को चला के देखें, यहाँ आपको बताया गया कैसे मेंबर बनना है। शुरू करने वाला हूँ। कह रहे the government spending plans for 2021-2022 hinge on better compliance, lifting tax collections and an ambitious plan to raise non-tax revenue. कह रहे सरकार के जो स्पेंडिंग प्लान है, सरकार का जो खर्चे का प्लान है, स्पेंडिंग प्लान मतलब सरकार जो खर्चा करेगी, और कब, 2021-22 में। कह रहे ये सारे के सारे प्लान जो है ना डिपेंड करते हैं, हिंज करते हैं। अच्छा, किस चीज़ पे हिंज करते हैं भाई?
उस बेटर कंप्लायंस पे, उस अच्छे से फॉलोएंस पे। कंप्लायंस का मतलब होता है आपने पब्लिक को बोला कि टैक्स दो, पब्लिक ने टैक्स दे दिया। आपने पब्लिक को बोला कि ऐसे करना है, पब्लिक ने वैसा मान लिया, है ना। तो ये सारे के सारे प्लान सिर्फ कंप्लायंस पे ही डिपेंड करते हैं। और ये कौन सी कंप्लायंस होगी जो लिफ्ट कर डालेगी, उठा डालेगी टैक्स की कलेक्शन को। सरकार मानती है कि लोग टैक्स देंगे, है ना, ईमानदारी के साथ। और इस, और ये सारे के सारे हिंज ऑन करते हैं एक बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना पे, प्लान पे, जो है रेज करने की नॉन टैक्स रेवेन्यू को। ऐसे रेवेन्यू को जो टैक्स से नहीं आएगा बल्कि सरकारी कंपनियों को सेल करने से आएगा। समझ गए ना? तो यही है सरकार के प्लान। सारा प्लान इसी चीज़ पे डिपेंड करता है कि लोग सही से टैक्स देंगे इस आने वाले साल में और सरकार कुछ कंपनियां बेचेगी ताकि सरकार को मिलेगा पैसा। अब आ जाओ सेंटेंस में देखने वाली चीज़। सारे ब्लू कलर में मिलेंगे सब्जेक्ट, सारे पिंक कलर में मिलेंगे आपको वर्ब्स, येलो कलर में मिलेंगे स्पेशल वर्ड्स जिनके ऊपर मेरे हैंडमेड नोट्स आपको मिलेंगे, है ना। सब्जेक्ट वर्ब को पकड़ा तो सेंटेंस आपको बिलोंग करेगा, तो सब्जेक्ट वर्ब देखते जाएं। अब आ जाओ उसमें देखने वाली चीज़ें। हिंज ऑन क्या होता है भाई? कल ही बताया था मैंने शायद, है ना। हिंज, रिलाई, डिपेंड, तीनों के बाद में आता है ऑन। तीनों का मतलब होता है निर्भर करना। आज इनके दो नए सिनोनिम बताता हूँ जो आगे भी आएंगे, बैंक ऑन और कैपिटलाइज ऑन। पांचों का मतलब होता है किसी चीज़ के ऊपर डिपेंड करना, है ना, उससे आशा करना, निर्भर रहना। अच्छा, कंप्लायंस मैंने आपको बता दिया, फॉलो ठीक से चीज़ें, अग्रीमेंट हो, एडहेरेंस हो, लिफ्ट करना मतलब उठाना, एम्बिशियस मतलब महत्वाकांक्षी, रेस का मतलब होता है उठाना। अब मेरा आपसे सवाल भी है यहाँ पे, यहाँ पे रेस, यहाँ पे रेस की जगह राइस क्यों नहीं लगा हुआ? कोशिश करना जो लोग बता सको, मेरे साथ बहुत दिनों से पढ़ रहे हो तो आना चाहिए, है ना। राइस क्यों नहीं लगा हुआ? चलो आगे बढ़ते हैं। कह रहे finance minister Nirmala Sitharaman has announced large scale monetization of government sector assets including vast tracts of land and is banking on disinvestment receipts of 1.7 lakh crore. कह रहे जो हमारी मिनिस्टर साहब है ना, फाइनेंस मिनिस्टर, उन्होंने अनाउंस कर दिया है, ऐलान कर दिया है, और किसका? एक बड़े स्केल का मोनेटाइजेशन का। अब देखो मोनेटाइजेशन क्या होता है। ऊपर एक वर्ड आया था डिसइन्वेस्टमेंट, सरकारी कंपनियों को बेच देना, उसका सिनोनिम था मोनेटाइजेशन, है ना। तो डिसइन्वेस्टमेंट इसका भी सिनोनिम है। तो सर, इन मिनिस्टर साहब ने अनाउंस किया है कि बड़े स्केल पे सरकारी कंपनियों को बेचेंगे, और किसको? गवर्नमेंट सेक्टर एसेट्स को। सरकार के सेक्टर में जो जो उनकी पूंजियां हैं ना, जो भी एल आई सी है, कोई भी कंपनी, सरकारी कंपनी, वो एसेट्स है, जिसमें शामिल है बहुत ही बड़ा ट्रैक्ट, बहुत ही बड़ा भूभाग, बहुत ही बड़ा एरिया लैंड का भी, लैंड को भी बेचेगी सरकार। और कह रहे हैं यही निर्मला सीतारमन जो है ना, ये बैंक ऑन कर रही हैं, ये रिलाई ऑन कर रही हैं डिसइन्वेस्टमेंट रिसीट से, सरकारी कंपनियों को बेचने आने वाले पैसे से, जो होगा 1.75 लाख करोड़ का। समझ गए ना। तो इन्होंने अनाउंस कर दिया है हम बेचेंगे, और इसी पैसे के ऊपर पूरी तरीके से हमारी फाइनेंस मिनिस्टर बैंक ऑन भी कर रही हैं, इसी के जो है ना, इसके ऊपर निर्भर है।
आ जाओ इसमें देखने वाली चीज़ें। मिनिस्टर साहब की वर्ब है पहली हैज़ अनाउंस्ड, दूसरी वर्ब है इज़ बैंकिंग ऑन। ध्यान से देखें, मिनिस्टर सिंगुलर है तो यहाँ पे हैज़ लगाया गया है, इसीलिए दूसरी वर्ब में भी इज़ लगाया गया है। एंड से जुड़ के दो वर्ब्स को हम साथ में रख सकते हैं। अब देखने वाले वर्ड्स देख लेना। ट्रैक्ट मतलब ज़मीन का हिस्सा, एरिया। मोनेटाइजेशन मतलब सरकारी, मोनेटाइजेशन मतलब सरकारी कंपनियों को बेचना, डिसइन्वेस्टमेंट। बैंक ऑन जो ऊपर आया था हिंज ऑन, उसी का सिनोनिम है। Bank on, capitalise on, rely on और हिंज ऑन सारे एक दूसरे के सिनोनिम है। कह रहा this includes likely inflows from the strategic sale of entities such as Air India and BPCL carry forwarded from this year's plans. कह रहा है इस ऊपर वाले प्लान में इंक्लूड है, ये जो सारी खरीद फरोख्त है इसमें शामिल है जो संभावित इनफ्लोज हैं, जो लाइकली इनकम है। इनफ्लो मतलब जो इन करे फ्लो, आपकी रिसीट हो, आपकी कमाई हो, है ना। तो इस पूरे वाले में वो कमाइयाँ भी शामिल हैं जो होंगी बहुत रणनीतिक सेल से, और किसका, एंटिटीज़ का, कंपनीज का, जैसे कि एयर इंडिया और बीपीसीएल। तो एयर इंडिया और बीपीसीएल को भी बेचने का प्लान है और इन्हीं से ही पैसा मिलेगा, यही पैसा शामिल है सरकार के इस साल के बजट में, है ना। अब ये देखो इनकी सेल क्या है, इनकी सेल है कैरी फॉरवर्डेड, आगे लाई गई, कंटिन्यू की गई फ्रॉम दिस ईयर्स प्लान्स, इस साल के प्लान से। तो ये तो इन दोनों कंपनियों को तो 2020 में ही बेचा जाना था, लेकिन कोरोना की वजह से नहीं बेच पाए, तो इनको कैरी फॉरवर्ड कर लिया है, कंटिन्यू कर लिया है। अब 2021 में इन कंपनियों को बेचने का काम होगा, समझ गए। चलो इनफ्लो आप जान गए होंगे, आपकी इनकम को कहते हैं इनफ्लो। एक चीज़ का ध्यान देना, ये होती है रिसीट, इसमें पी साइलेंट होता है, है ना। इनफ्लो का एक सिनोनिम है रिसीट, इसमें पी साइलेंट होता है, रिसिप्ट ना बोले, रिसीट होती है। करे the listing of LIC could be completed as well with necessary amendments in the finance bill and that alone could bolster the revenue kitty. कह रहा जो लिस्टिंग है, लिस्टिंग का मतलब होता है किसी कंपनी को शेयर मार्केट में बेचने की तैयारी करना, वहाँ पे शेयर मार्केट में उसकी लिस्ट लगा देना कि कल से ये बिकेगी, समझ गए। कह रहा है एलआईसी की जो ये तैयारी है ना, लिस्टिंग है, ये कंप्लीट हो सकती है, ये तैयारी पूरी हो सकती है साथ ही साथ, और कैसे, ज़रूरी अमेंडमेंट्स के साथ, सुधारों के साथ फाइनेंस बिल के अंदर। और कह रहे हैं वही चीज़ अकेले, दैट अलोन, यही जो एलआईसी है ना, अलोन बोल्स्टर कर सकती है, मजबूत बना सकती है, सपोर्ट कर सकती है हमारी रेवेन्यू किटी को, रेवेन्यू की छोटी सी तिजोरी को। कह रहे ये बीपीसीएल इंडिया ठीक है, एलआईसी का अगर प्लान बन गया इस साल और तैयारी हो गई और अमेंडमेंट हो गया, तो ये एलआईसी अकेला सरकार का खजाना भर देगा, सरकार का सारा टारगेट एलआईसी से पूरा हो जाएगा, समझ गए। अब आ जाओ इसमें देखने वाली चीज़ें। लिस्टिंग की वर्ब है कुड बी कंप्लीटेड, दैट की वर्ब है कुड बोल्स्टर। बोल्स्टर का मतलब होता है किसी चीज़ को सपोर्ट करना, प्रमोट करना। इस वर्ड को याद करना है। देखो हिंदी में बोलते हैं इसको मसंद या मसनद। मोटे मोटे तकिए होते हैं ना अपने घर में, दुकानों उकानों पे, जिसको अपने लेकर के बैठ जाते हैं पीछे, उसको बोलते हैं इंग्लिश में बोल्स्टर। वो आपको सपोर्ट करता है, है ना, प्रमोट करता है। तो बोल्स्टर वर्ड को उस तकिए से ही कनेक्ट करके रखें।
किटी का मतलब होता है आपका कोष, treasury, coffers, exchequer. Exchequer word को जरूर देखना, फाइनेंशियल आर्टिकल्स में बहुत आता है। इसका मतलब क्या होता है? सरकारी खजाना, ठीक है। चलो कह रहे most significant however is the new strategic disinvestment policy for public sector enterprises and the promise to privatise two public sector banks and a general insurance company in the year. कह रहा सबसे सिग्निफिकेंट, इस सेंटेंस में एक एरर है, पहले आप खुद पढ़ना, ढूंढो क्या है। कह रहा है सबसे सिग्निफिकेंट, सबसे ज़्यादा जरूरी, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, हाउएवर हालांकि है, अच्छा क्या है भाई, नई स्ट्रेटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट पॉलिसी, नई रणनीति से बनाई हुई सरकारी कंपनियों को बेचने की पॉलिसी, और किसके लिए? पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस के लिए, सरकारी कंपनियों के लिए। समझ गए ना, पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज मतलब सरकारी कंपनियां। और वो प्रॉमिस, वो वाला वादा जो है प्राइवेटाइज करने का दो पब्लिक सेक्टर बैंक्स को और एक जनरल इंश्योरेंस कंपनी को इसी साल के अंदर। तो कह रहे यही चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट है कि सरकारी कंपनियों को स्ट्रेटेजिकली बेचा जाएगा और दो बैंक्स को प्राइवेट बना दिया जाएगा, पूरी तरीके से निजीकरण उनका हो जाएगा। इस सेंटेंस में एरर बताऊं आपको क्या है, ध्यान से देखो। सिग्निफिकेंट को अगर आप सेंटेंस का सब्जेक्ट मानोगे तो गलत बात हो जाएगी। यहाँ पे सिग्निफिकेंट एक एडजेक्टिव है, सब्जेक्ट का काम नहीं कर सकता। तो मुझे क्या समझना है, ये सिग्निफिकेंट सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, समझ रहे हो। सेंटेंस का सब्जेक्ट है इज, इज के बाद रखा हुआ डिसइन्वेस्टमेंट पॉलिसी है ना, वर्ब होगी इज, सब्जेक्ट हो गया डिसइन्वेस्टमेंट पॉलिसी। अब देखो सब्जेक्ट एक नहीं है, दो है। दूसरा है प्रॉमिस, प्रॉमिस भी है और ये पॉलिसी भी है। अगर ये दोनों चीज़ें ही हमारा सब्जेक्ट है तो वर्ब होनी चाहिए आर, समझ गए ना। इसने एडजेक्टिव से शुरू कर दिया अपना, जो पूरा आर्टिकल, पूरी जो लाइन है, एडजेक्टिव शुरू होने की वजह से सेंटेंस का सब्जेक्ट वर्ब के पीछे छुप गया। सब्जेक्ट एंड से बने हुए थे, दो थे, इसलिए वर्ब को लगाना था आर। चलो आगे बढ़ते हैं। कह रहे the policy promised as part of Atmanirbhar Bharat package states the government will exit all businesses in non-strategic sectors with only a bare minimum presence in four broad sectors. कह रहे जो पॉलिसी है ना, जो कि प्रॉमिस भी की गई है एक पार्ट के तरीके पे, एक हिस्से के तौर पे आत्मनिर्भर भारत पैकेज के, कह रहा है ये पॉलिसी, ये नीति स्टेट करती है, साफ साफ बताती है। क्या बताती है भाई, कि सरकार एग्जिट मारेगी, सरकार तो बाहर निकलेगी सभी धंधों में से, सभी बिजनेसेस में से जो है नॉन स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स, जिनका हमारी देश और बाहर की या आंतरिक रणनीति से कोई कनेक्शन नहीं है, है ना। डिफेंस सेक्टर है, चलो उसमें हम रहेंगे, है ना, एविएशन सेक्टर उसमें हम रहेंगे, लेकिन ऐसे सेक्टर में जहाँ पे हमारा कोई रणनीति वाला फॉर्मूला नहीं चले, वहाँ पे हम बाहर निकलेंगे। अच्छा कैसे बाहर निकलेंगे? महज एक बेयर मिनिमम प्रेजेंस के साथ, ना के बराबर प्रेजेंस को रखते हुए इन कंपनीज में, और किसमें, चार ब्रॉड सेक्टर्स में, चार ब्रॉड सेक्टर्स के अंदर, समझ गए ना। तो चार ब्रॉड सेक्टर्स में थोड़ी सी प्रेजेंस रखेंगे और बाकी जगह से तो पूरे बाहर निकल जाएंगे, क्योंकि प्राइवेट कंपनियां ही देश को चला सकती हैं, ना कि सरकार। चलो अब देखने वाली चीज़ें क्या है, सेक्टर बताएगा। दीज स्ट्रेटेजिक सेक्टर्स आर, अब ये स्ट्रेटेजिक सेक्टर कौन से कौन से हैं? Atomic energy, space and defence, transport and telecom, power, petroleum, coal and other minerals and banking and financial services. ये सेक्टर्स में सरकार रहेगी, बाकियों में से सब में थोड़ी सी, थोड़ा सा रहेगी, बाकियों में सब में से एग्जिट मार लेगी, समझ गए ना। और देखो सबके सब स्ट्रेटेजिक हैं भी, रेलवे है, ट्रांसपोर्ट है, पावर है, पेट्रोलियम है, न्यूक्लियर एनर्जी है, है ना, डिफेंस है, बैंक्स हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। In India's brief but tortuous history of disinvestment since it began listing PSUs on the stock market through minority sales stakes in the 1990s, this is undoubtedly the boldest stance yet. अब इसमें हमें हिस्ट्री बता रहा है, कह रहा है 1990 में आज से 30 साल पहले भी यही हुआ था और उससे देश की हिस्ट्री बदल गई थी। आज 2021 में भी वही हो रहा है, है ना। कैसे हुआ था? कह रहा है इंडिया की जो ब्रीफ, थोड़ी सी छोटी सी लेकिन घुमावदार, टॉर्चुअस लेकिन घुमावदार जो हिस्ट्री है ना, जो इतिहास है, और किसका भाई, सरकारी कंपनियों को बेचने का, डिसइन्वेस्टमेंट करने का। और कब से? जब से इसने शुरू किया लिस्ट करना पीएसयूज को, जब से इसने शेयर मार्केट में पीएसयूज को शेयर्स उनके जारी करने शुरू किए, है ना, ऑन स्टॉक मार्केट्स। और कैसे किए? माइनॉरिटी स्टेक सेल से। सरकार अपना पूरा हिस्सा नहीं बेचती, 10%, 5%, 2%, है ना, माइनॉरिटी स्टेक सेल, सेल से करती है। और कब हुआ था? 1990 में। कह रहा है इंडिया की इस हिस्ट्री में जो छोटी सी है 1990 से शुरू हुई है, जिसमें सरकार थोड़ा थोड़ा करके सरकारी कंपनियों को बेचती है, है ना। कह रहा तब से लेकर के दिस इज, ये जो है ना अनडाउटली द बोल्डेस्ट स्टैंस है आज तक का। ये आज तक का सबसे असरदार, सबसे हिम्मत वाला स्टेप है, स्टैंस है येट अभी तक का, समझ गए ना। स्टैंस का मतलब होता है पोजीशन, पोस्चर, है ना। ये सरकार ने जो पोजीशन ली है 2021 में, ये आज तक की सबसे बोल्डेस्ट है 1990 के बाद। अब इसमें देखने वाली चीज़ें, टॉर्चुअस का मतलब होता है कॉम्प्लिकेटेड हो, ट्विस्टेड हो, घुमावदार हो। जो भी चीज़ डायरेक्ट ना हो, सीधे सीधे ना हो, उसको हम बोलते हैं टॉर्चुअस। ये एक स्लिपरी वर्ड है, ये एक ऐसा वर्ड है जो आपको कभी भी धोखा दे जाएगा। कैसे? इसी वर्ड में अगर मैं आर लगा दूँ ना तो ये बन जाएगा टॉर्चरस। टॉर्चुअस में आर लगा दूँ यू के बाद तो ये बन जाएगा टॉर्चरस। इसका मतलब क्या है? पेनफुल, जिसमें बहुत सारा टॉर्चरस हो, टॉर्चर हो, है ना। अगर मैं बोल रहा हूँ ना मुझे आज टॉर्चरस पेन है, तो मुझे इतना पेन हो रहा है जो मुझे टॉर्चर कर रहा है, समझ गए मेरी बात को। तो ये टॉर्चरस मतलब प्रताड़ित करने वाला और ये मतलब घुमावदार, दोनों वर्ड्स डिफरेंट है, सिर्फ आर का डिफरेंस है। चलो आगे बढ़ते हैं। अ, हम्म, कह रहे on intent it goes further than the A B Vajpayee government's sales of a dozen odd PSUs from hotels to bread makers. कह रहे इंटेंट के तौर पे, ऑन इंटेंट, अपने इरादे के तौर पे ये और भी आगे जाता है, गोज फर्दर। और किसके आगे जाता है भाई? वाजपेयी साहब के आगे जाता है, उनकी सरकार के, जो उन्होंने सेल किया था 12 जैसी पीएसयूज को, डजन ऑड। डजन ऑड का मतलब क्या है भाई? 12 या 13 या 11 या 14, समझ गए ना। तो कह रहा है ये जो इंटेंट में सरकार का जो फैसला है अटल बिहारी वाजपेयी जी की भी जो सेल्स की थी उन्होंने कंपनियों की 10-12 की, उससे भी आगे जाता है। और वो कौन सी थी भाई? होटल से लेके ब्रेड मेकर्स, समझ गए ना। होटल सरकार ने अपने बेच दिए प्राइवेट को, और ब्रेड बनाने वाली कंपनियां भी प्राइवेट को दे दी, तुम बनाओ ब्रेड और बेचो। अ, देखने वाला वर्ड एक ही है इसमें, इंटेंट। आपका मोटिव, ऑब्जेक्टिव, इंटेंशन कहलाती है आपका इंटेंट। सब्जेक्ट वो पकड़ते रहना, बोलने की जरूरत ना हो। डजन लगा के भी काम चल सकता था, और लगाने का मतलब क्या होता है भाई, इस, इसके जैसे है ना, जैसे मैं बोल रहा हूँ I have ten odd coins in my pocket, मेरी जेब में दस जैसे सिक्के हैं, शायद आठ निकलें, शायद बारह निकलें। और लगाने का मतलब ये होता है इसके आसपास। कह रहे some including Balco and Hindustan Zinc, where the government still has residual minority stakes, have fared much better under private management. कह रहे कुछ एक ने, जिसमें शामिल है बाल्को और हिंदुस्तान जिंक, जहां पे सरकार के पास अभी भी है, द गवर्नमेंट स्टिल हैज़, सरकार के पास यहाँ अभी भी है बचा कुचा माइनॉरिटी स्टेक, है ना। इनके अंदर सरकार की जिम्मेदारी या हिस्सेदारी अब दो पाँच दस परसेंट की ही रह गई है, नब्बे पचानवे परसेंट सरकार ने बेच दिया। कह रहे कुछ एक जो ऐसी है ना इस तरह की कंपनियां, उन्होंने फेयर किया बहुत बेटर, उन्होंने परफॉर्म किया बहुत अच्छे से, मच बेटर, और किसमें, प्राइवेट मैनेजमेंट के अंडर में। तो जब जब प्राइवेट सेक्टर सरकारी कंपनियों को अपने हाथ में लेता है, इन कंपनियों का वारा न्यारा हो जाता है, बहुत अच्छे से प्रोडक्टिव हो जाती हैं, है ना। चलो देखने वाली चीज़, फेयर करना मतलब परफॉर्म करना। सम की वर्ब है हैव फेयर्ड। सम एक प्लूरल नाउन होता है या प्लूरल एडजेक्टिव होता है, इसलिए इसकी वर्ब हमने हैव लगा के बनाई है। गवर्नमेंट की वर्ब है हैज़। रेसिडुअल मतलब बची कुची, भाई मोटा मोटा तो तुम ले गए है ना, क्रीम तो सब निकाल ली तुमने, बचा कुचा हमारा, तो रेसिडुअल वही होता है ना, लेफ्ट ओवर बोल दो, रिमेनिंग बोल दो, माइनॉरिटी बोल दो। चलो आगे बढ़ते हैं। कह रहा it can be no one's case that India's public sector remains at the commanding heights of the economy. ये सेंटेंस मुझे लगता है आप में से नब्बे बानवे को समझ में नहीं आएगा, क्योंकि इसमें एक टेढ़ी ईडियम है। पहले समझ लो फिर मैं बताता हूँ ईडियम कैसे है। कह रहा है ये किसी की भी परेशानी की बात नहीं है, it can be no one's case, इस चीज़ से किसी को भी दुख दर्द नहीं है। किस चीज़ से भाई? दैट वो ये कि, कि इंडिया का जो पब्लिक सेक्टर है वो बना रहता है कमांडिंग हाइट्स पे, शिखर की चोटियों पे, पूरी इकॉनमी की, पूरी अर्थव्यवस्था की। कह रहा है हमें इस चीज़ से कोई दर्द नहीं है अगर प्राइवेट जो गवर्नमेंट सेक्टर है वो अच्छे से काम करे, पर वो काम करता ही तो नहीं है ना। सरकार में नौकरी मिल जाती है, उसके बाद सारा दिन लोग पबजी खेलते हैं मोबाइल पे, ऐसा ही हो रहा है। तो कह रहा है ये जो चीज़ है ना किसी को भी दुख नहीं देती अगर इंडिया का प्राइवेट सेक्टर इकॉनमी में हाइट पे हो, कमांडिंग हाइट्स पे, लेकिन ऐसा होता नहीं है ना, बस यही दुख है। अब इसमें देखो ईडियम कौन सी लगी है, it can be no one's case. अब ये ईडियम होती है to be on one's case. इस ईडियम का मतलब होता है किसी को दुख देना, परेशान करना, है ना। तो it can be on no one's case मतलब ये किसी को भी दुख नहीं देती, नो वंस मतलब कोई भी किसी को भी परेशान नहीं करती, ये वाली बात। अब इसी का एक सिनोनिम ईडियम है drive up the wall.
ड्राइव अप द वॉल, इसका मतलब होता है बहुत परेशान करना। इसको मैं याद करवा देता हूँ। आपको किसी ने इतना परेशान कर दिया, आपको किसी ने इतना परेशान कर दिया कि सामने वाली दीवार भी कूदने को आप तैयार हो। ये इडियम ऐसे बनी है। आप ड्राइव कर जाओगे दीवार के ऊपर से, है ना, आप दीवार भी आपको नहीं रोक पा रही, अब उसको फांद के भागने को तैयार हो, इतने परेशान हो गए हो। इससे बनी है इडियम। चलो आगे बढ़ते हैं। हर इडियम के पीछे कहानी होती है ना। कर apart from raising precious revenues, the sale or closure of such firms will help the exchequer stop throwing good money after bad and funnel it into more productive endeavors. कह रहे अपार्ट फ्रॉम सिवाय, अच्छा किसके भाई, रेज करने के, इकट्ठा करने के बहुत ही प्रीशियस रेवेन्यूज़ को, बहुत ही कीमती जो है सरकार के पैसे को। कह रहे इस चीज़ के अलावा, इस चीज़ के सिवाय जो सेल और क्लोजर है ना, जो बेचने का काम है या बंद करने का काम है, और किसका, इन फर्म्स का, कह रहे वो हेल्प करेगा एक्सचेकर को। अब देखो वर्ड है एक्सचेकर, ऊपर वर्ड आया था किटी, किटी मतलब खजाना। कह रहे ये जो सेल या बंद कर देने वाला ऐसी फर्म्स को जो कि काम बिल्कुल भी अच्छे से नहीं कर रही हैं, कह रहे वो हेल्प करेगा हमारे सरकारी खजाने को कि वो स्टॉप कर दे थ्रो करना अच्छे पैसे को बैड पैसे के बीच में। कंपनी डूब रही है फिर भी सरकार हर साल बजट बना के वहाँ पे लोगों को सैलरी दे रही है, है ना, अच्छे पैसे को बैड पैसे के पीछे फेंक रही है, समझ गए ना। तो एक तो इस चीज़ में हेल्प करेगा, दूसरा फनल करने में हेल्प करेगा, एकदम फोकस करने में हेल्प करेगा इसको, और किसमें, मोर प्रोडक्टिव एंडेवर्स में, और ज़्यादा प्रोडक्टिव, प्रोडक्टिव होते हैं लुक्रेटिव है ना, जो ज़्यादा आपको प्रॉफिट दे, एंडेवर्स मतलब आपकी एफर्ट्स। एक बार रिपीट कर देता हूँ। कह रहे कंपनियों को जो बेचने का काम है ना, सिवाय पैसे को इकट्ठा करने के अलावा और भी काम करता है अपार्ट फ्रॉम, और क्या करता है, ऐसी कंपनियों को बंद कर देना या बेच देना ऐसी फर्म्स को, वो हेल्प करता है सरकार को कि वो अपने अच्छे पैसे को ख़राब पैसे के सामने ना फेंके, है ना, और इस पैसे को फनल करे, इस पैसे को अच्छे से फोकस करे और ज़्यादा प्रोडक्टिव एंडेवर्स में और ज़्यादा प्रॉफिट वाले प्रयासों में। समझ गए। अब आ जाओ सेंटेंस में देखने वाली चीज़ें। अपार्ट फ्रॉम एक फ्रेजल, एक जो है प्रेपोजिशनल फ्रेज है, एक प्रेपोजिशन की तरह काम करता है, इसीलिए इसके बाद में वर्ब की आईएनजी फॉर्म लिखनी पड़ी। अगर ये प्रेपोजिशन नहीं होता ना मेरे भाई, तो तुम यहाँ रेज भी लिखाते, कोई नहीं तुम्हें पकड़ता, लेकिन प्रेपोजिशन अपने बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म कभी भी नहीं लेती, लेगी तो वर्ब की आईएनजी फॉर्म। समझ गए। सील और क्लोजर की वर्ब है विल हेल्प। हेल्प एक ऐसी वर्ब है जिसके बाद में ऑब्जेक्ट आता है और ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बेयर और टू इन्फिनिटिव दोनों हो सकते हैं। ग्रामर सीरीज तुम्हारी बाइबल है, सब कुछ बता चुका हूँ वहाँ मैं, है ना। हेल्प के बाद में एक्सचेकर आया, यहाँ पे टू स्टॉप भी आ सकता था और टू फनल भी आ सकता था, ठीक है। एक्सचेकर मतलब आपकी सरकारी खजाना। अब ये फनल करना क्या होता है, देखो ध्यान से।
इसको मैंने निकाल लिया है। देखो ये कीप सी देख रहे हो ना, जिससे अपने कोई पानी वानी या कुछ भी डालते हैं किसी भी चीज़ में, डीजल पेट्रोल, ये क्या करती है, चारों तरफ से इकट्ठा करती है और एक जगह फोकस करती है। सरकार भी यही चाह रही है, सब तरफ से पैसा इकट्ठा करूं और एक जगह लगाऊं ताकि अर्थव्यवस्था को फ़ायदा हो, ना कि घाटे की कंपनियों में अपना दिमाग ख़राब करें। कह रहा it is not clear why it took the Narendra Modi administration so long to articulate this plan और make headway on this front even without such a blueprint, as the PM had declared back in 2014 that the government had no business being in business. कह रहे ये बहुत बात क्लियर नहीं है, ये बिल्कुल भी साफ नहीं है। क्या साफ नहीं है भाई? क्यों इसने इतना लंबा काम टाइम लिया? वाई इट टुक, किसने? नरेंद्र मोदी के एडमिनिस्ट्रेशन ने सो लॉन्ग, इतना लंबा। कह रहे अभी तक साफ नहीं है कि नरेंद्र मोदी साहब की प्रशासन ने इतना लंबा वक्त क्यों लिया। क्या करने में भाई? आर्टिकुलेट करने में, साफ साफ एक्सप्रेस करने में, है ना। आर्टिकुलेट करना मतलब किसी चीज़ को बनाना या साफ साफ एक्सप्रेस करना। कह रहे क्यों इतना टाइम लिया सही से बनाने और एक्सप्रेस करने में अपने इस प्लान को, और करने में हेडवे। हेडवे का मतलब होता है प्रोग्रेस, इस वर्ड को मैं अभी तोड़ूंगा, रुक जाओ। या करने में प्रोग्रेस इस फ्रंट पे, इस मोर्चे पे, यहाँ तक कि बिना एक ऐसे ब्लूप्रिंट के, ऐसे एक योजना के। ब्लूप्रिंट होता है कागज पे बनी हुई योजना स्टेप बाय स्टेप, उसको कहते हैं ब्लूप्रिंट। कह रहे क्योंकि यस, जो कि पीएम साहब थे ना, वो डिक्लेयर कर चुके थे 2014 में ही कि सरकार का कोई भी बिजनेस नहीं है, सरकार का कोई भी मतलब नहीं है होने में किसी भी धंधे के अंदर। सरकार जो होती है ना, वो धंधा करने के लिए नहीं होती, सरकार लोगों की हेल्प करने के लिए होती है। तो मोदी साहब ने भी इसी बात को बोला था 2014 में कि हमारा कोई भी बिजनेस नहीं है, कोई भी काम नहीं है किसी भी बिजनेस के अंदर, है ना। हम तो सरकार चलाएंगे लोगों की भलाई के लिए, ना कि बिजनेस करने के लिए। तो कह रहा है ये देख करके बड़ी हैरानी की बात है, आज 2021 में सरकार ये काम कर रही है। समझ गए? जो उसमें वर्ड्स देख लेते हैं। आर्टिकुलेट, साफ साफ एक्सप्रेस करना या किसी चीज़ को बनाना, है ना, कागज़ के ऊपर। हेडवे का मतलब होता है, देखो हेड मतलब सर, वे मतलब सामने। आपके सर की, आपकी नाक के सीध में जो रास्ता है ना, उसको कहते हैं हेडवे। समझ गए ना? हेडवे मतलब प्रोग्रेस, हेडवे का मतलब advancement. When you make headway, आप किसी रास्ते पे सवार हो जाते हैं। समझ गए? अब ये वाई वाला कॉन्सेप्ट मैंने कल करवाया था, आज फिर नहीं करवाऊंगा। ये सारे के सारे डब्ल्यू एच वर्ड्स अगर सेंटेंस के बीच में आ जाएं तो इन्वर्जन नहीं होने देते और ना ही सेंटेंस के लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगने देते। तो यहाँ पे आप देख रहे हो इट टुक लिखा हुआ है, इन्वर्जन नहीं हुआ। बढ़े आगे। कह रहे now that the policy is in place, tactful execution will be as crucial as dealing with the unusual pockets of resistance that would crop up.
अब ये सेंटेंस जो है आपके दिल को छू जाएगा क्योंकि ये आपके रस की बात है, आपके इंटरेस्ट की बात है। कह रहे अब जबकि ये पॉलिसी, नाउ दैट, देखो नाउ दैट का मतलब होता है अब जबकि, अब जबकि ये काम हो चुका है ना। नाउ दैट, अब जबकि, जब ये पॉलिसी आ चुकी है, now that the policy is in place, in place मतलब अपनी जगह ले चुकी है। कह रहा है अब जबकि काम हो चुका है ना, तो सही तरीके से टैक्टफुल, एकदम टैक्ट के साथ, केयर के साथ, स्किल के साथ जो इसका एग्जीक्यूशन है ना वो होगा उतना ही क्रिटिकल जितना कि डील विद करना, निपटना अनयूजुअल पॉकेट्स के साथ, उन यूजुअल समुदायों के साथ जो है रेजिस्टेंस के। समझ गए ना। बैंक का प्राइवेटाइजेशन करोगे स्टूडेंट करेंगे, स्टूडेंट हमला करेंगे, है ना। आप किसी कंपनी का प्राइवेटाइजेशन करोगे वहाँ के एम्प्लॉय आपके सामने अपोजिशन पे बैठ जाएंगे। तो कह रहा है अब जबकि पॉलिसी बनी बनी गई है, इसका एग्जीक्यूशन उतना इंपॉर्टेंट है जितना कि इस तरह के रेजिस्टेंस की मार झेलना। कह रहे जो कि क्रॉप अप होगा ही होगा, जो कि उबर करके आएगा ही आएगा। क्रॉप अप होना एक फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब होता है अपीयर होना, इमर्ज होना। समझ गए सेंटेंस को? पहले सेंटेंस समझ लो, फिर इसके वर्ड समझाऊंगा, फिर इसमें ग्रामर रूल भी है, आज का मेन ग्रामर रूल। टैक्टफुल वो चीज़ होती है जिसमें टैक्ट हो, स्किलफुल हो, केयरफुल हो, है ना। पॉकेट मैंने आपको बता दिया, छोटा सा हिस्सा, छोटा सा समुदाय। रेजिस्टेंस का मतलब होता है opposition. Crop up phrasal verb कैसे बनी है? देखो क्रॉप मतलब फसल, अप मतलब ऊपर। जब थोड़ा सा पौधा फूटता है ना किसी फसल वसल का, तो वहाँ से क्रॉप अप होती है। क्रॉप जो है इमर्ज होती है, अपीयर होती है, सबके सामने आती है, है ना। चीज़ों के पैदा होने को बोलते हैं क्रॉप अप होना। अब इसमें देखने वाला कॉन्सेप्ट देखें, एज क्रिटिकल एज, आपको एज के बीच में बीच में एडजेक्टिव भी मिलेगा, एडवर्ब भी मिलेगा। मैं आपके सामने तीन रूल रख रहा हूँ और तीन सेंटेंस रख रहा हूँ। तीनों सेंटेंसेस को इन तीन रूल के ऊपर अपने को सॉल्व करना है, है ना। रूल नंबर ये कहता है एज और एज, जैसे आपने यहाँ देखा ना एज क्रिटिकल एज, दो एज लगे हुए हैं। एज और एज के बीच में एडजेक्टिव भी आता है और एडवर्ब भी होता है, लेकिन हमेशा आएगी इनकी पॉजिटिव डिग्री। क्रिटिकल ही आएगा, मोर क्रिटिकल नहीं आएगा, फास्ट ही आएगा, फास्टर नहीं आएगा, है ना। जो भी आएगा वो पॉजिटिव डिग्री में आएगा। अच्छा रूल नंबर दो, एडजेक्टिव आएगा तब जब सेंटेंस में कोई एक्शन ना हो, और एडवर्ब तब आएगी जब सेंटेंस में कोई एक्शन हो। समझ गए ना। पर आएगी हमेशा इनकी पॉजिटिव डिग्री, रूल नंबर एक। बस ये तीन ही रूल है, इनको अप्लाई करेंगे। The New York City is as beautiful या beautifully as Tokyo is. New York City उतनी ही सुंदर है, ब्यूटीफुल है जितनी कि टोक्यो टोक्यो है, है ना, जितना कि टोक्यो है। यहाँ पे इज़ को लगाया भी जा सकता है और छोड़ा भी जा सकता है। अगर आप नहीं लिखेंगे तो हम अपने आप से मान भी सकते हैं ना, टोक्यो के बाद में इज़ लगा हुआ है। अब ध्यान देना, यहाँ पे न्यूयॉर्क सिटी सुंदर है, क्या इसमें कोई एक्शन हुआ? अरे वो सुंदर है तो सुंदर है। इज़ यहाँ पे एक लिंकिंग वर्ब है, कहने का मतलब सेंटेंस में लिंक वर्ब या स्टेटिव वर्ब आ जाए, एक्शन नहीं होगा, तो उसी केस में आपको बीच में क्या लगाना होगा, एडजेक्टिव को लगाना होगा। ब्यूटीफुली होता है एक एडवर्ब, ब्यूटीफुल होता है एक एडजेक्टिव, तो मुझे क्या करना है, इसको उठा के बाहर फेंकना है। New York City is as beautiful as Tokyo is. Logic से समझा रहा हूँ मैं, है ना, कोई रट्टे वट्टे नहीं मारने, आराम से समझो, लॉजिक से समझो। अगला सेंटेंस देखो, The police cars went by the street as speed या speedily as a bullet does. Police की कार जो है वेंट बाय हो गई, पुलिस की कार निकल गई, और कहाँ से? स्ट्रीट में से, उतनी ही तेज़ी से जितनी की एक बुलेट निकलती है। तो गोली की रफ्तार से पुलिस की कारें निकल गई। आप मीनिंग से जाओ चाहे ग्रामर से जाओ, यहाँ पे काम हुआ है पुलिस की कारों का निकलने का। वेंट बाय मतलब निकल जाना। तो पुलिस की कारें क्रॉस की हैं, एक एक्शन हुआ है, स्टेटिव या लिंकिंग वर्ब नहीं है, तो मुझे यहाँ पे ज़रूरत है एड वर्ब की। तो मुझे क्या करना है, इस स्पीड को निकालना है और यहाँ पे लगाना है स्पीडीली। एडवर्ब की ज़रूरत है ना, क्योंकि यहाँ पे एक्शन हो रहा है। अब तीसरा देखो, you have landed in a trouble as harsh harshly as I have. आपने लैंड किया एक ट्रबल में उतना ही हार्श तरीके से जैसे कि मैंने किया है, समझ गए ना। आप क्या देख रहे हो यहाँ पे, देखोगे एक्शन को, एक्शन देखोगे तो आप हार्शली को चूज करोगे, हार्श को निकाल दोगे, है ना, यही करोगे ना, ठीक बात है। लेकिन ध्यान देना, कभी-कभी ऐसा केस बनेगा जब हार्श हार्शली इन दोनों में से चूज करना होगा आपको पास में रखे हुए नाउन के हिसाब से। एक ट्रबल भी तो हार्श हो सकती है ना। देखो इस केस में भी ऐसा था, पर स्ट्रीट जो है वो स्पीडी नहीं हो सकती, स्ट्रीट जो है तेज़ी में नहीं हो सकती, लेकिन ट्रबल खुद भी हार्श हो सकती है। अगर इस केस में देखूं तो हार्श भी ठीक है और हार्शली भी ठीक है, सेंटेंस के मीनिंग अलग-अलग होंगे। A trouble as harsh as, यहाँ लगेगा ट्रबल के लिए हार्श, ये एडजेक्टिव, और a trouble as harshly has, यहाँ पे हार्शली लगेगा इस लैंड नाम की वर्ब के लिए एक एडवर्ब। आपको कौन सा प्रीफर करना है, आप फिर भी प्रीफर करेंगे हार्शली को, हार्श को प्रीफर नहीं करेंगे। इसका रीज़न होता है क्योंकि वो आपको कंफ्यूज नहीं करने के लिए बैठा एग्जामिनर। अगर उसने हार्श के लिए आपको लगवाना था तो वो ये स्ट्रक्चर बना के देता, अ ट्रबल को उठाता और हार्श के बाद में रखता। As harsh a trouble as, ध्यान देना ये अ एडजेक्टिव के बाद आता है। इंग्लिश में अकेली ऐसी स्ट्रक्चर है जो एडजेक्टिव के बाद आर्टिकल लेती है, ठीक है ना। तो ये केस के अंदर आपको सीधे सीधे साफ हो जाता है कि ये जो एडजेक्टिव लगवाया जा रहा है हमारे नाउन के लिए लगवाया जा रहा है। अगर वो ऐसा करके नहीं दे रहा है तो आप समझ जाएं कि वो आपको इशारा कर रहा है एडवर्ब को यूज़ करने पे आप हार्शली को ही चूज़ करें। समझ गए? थोड़ा डीप हो गया यार, कोई बात नहीं, फिर करवाऊंगा मैं आपको, कभी तसल्ली से करवाऊंगा पूरा कॉन्सेप्ट, है ना। चलो क्रॉप अप आप समझ गए। कह रहा while stock markets are on a high, the financial capacity of potential bidders may not be optimal thanks to the pandemic. कह रहे जहाँ जो स्टॉक मार्केट्स हैं वो on are on a high, वो नशे में है। ऑन ए हाई का मतलब बस झूमती जा रही हैं और ऊपर ऊपर चढ़ती जा रही हैं, समझ गए ना, आसमान की ऊंचाइयाँ छू रही हैं। कह रहे जहाँ पे स्टॉक मार्केट्स ऐसा कर रही हैं, जो फाइनेंशियल कैपेसिटी है, जो आर्थिक जो हमारी क्षमता है पोटेंशियल बिडर्स की, भाई लोगों के पास पैसा ही नहीं होगा इन कंपनियों को खरीदने का, बिड करने का, तो उनकी कैपेसिटी बहुत कम हो गई है ना। तो कह रहे वहीं जो पोटेंशियल कैपेसिटी है, हो सकता है वो ऑप्टिमल ना हो, हो सकता है वो आइडियल एक्सीलेंट ना हो। और किस वजह से? Thanks to the pandemic. Thanks to का मतलब होता है बिकॉज ऑफ, इस पैंडमिक के कारण के। कह रहे भले ही स्टॉक मार्केट में बहुत पैसा है, पर हो सकता है लोगों की जेब में पैसा ना हो, जो पोटेंशियल बिडर्स हैं पैंडमिक के कारण उनके पास पैसा कम हो गया हो, समझ गए। थैंक्स टू का मतलब होता है बिकॉज ऑफ, इसकी जगह एक और फ्रेज यूज करते हैं व्हाट विद, है ना। दो दिन पहले खबरें भी मैंने करवाया था, व्हाट विद मतलब बिकॉज ऑफ। चलो आगे बढ़े।
कह रहे among its multiple challenges the government will need to create confidence in sale processes. ये सेंटेंस बहुत लंबा सेंटेंस है, इसको हम छोटे छोटा पीस बाय पीस करके पढ़ेंगे, है ना। कह रहे में से, इसके मल्टीपल चैलेंजेस में से, इसके कई सारी चुनौतियों में से, कह रहे उनमें से चुनौतियाँ कौन सी हैं भाई, कई सारियों में से। कह रहा उनमें से एक ये है कि सरकार को ज़रूरत है विल नीड, और क्या ज़रूरत होगी कि वो क्रिएट करे कॉन्फिडेंस को, विश्वास को सेल की प्रोसेस में। किसी को ऐसा ना लगे सरकार पैसे कमा रही है, करप्शन कर रही है, है ना। तो सरकार को कॉन्फिडेंस को बिल्ड करना है। अब देखो दूसरा काम क्या करना है सरकार को, the government will ensure a semblance of fair valuation. सरकार ये भी इंश्योर करे, सरकार इस चीज़ को भी पक्का करे कि वैल्यूएशन जो है वो फेयर हो रही है, कम से कम एक सेम्बलेंस हो उसकी, एक अपीयरेंस हो, है ना। जो भी कंपनी को बेचा जा रहा है उसका दाम सही लगा रही है सरकार, किसी को फ्री फोकट में सस्ते दामों पे नहीं बेच रही है। ये भी सरकार को इंश्योर करना है, वैल्यूएशन को फेयर बनाना है। सेम्बलेंस का मतलब होता है दिखावा, है ना। अच्छा, तीसरा काम क्या करना है, the government will give officer some cover from potential post transaction witch hunts by auditors and investigative agency. होता क्या है, जब जब कोई चीज़ बिकती है ना उसके बाद उस पर केस लग जाते हैं। जैसे टू जी स्पेक्ट्रम में ए राजा पे लगा था, कितना सच्चा था कितना झूठा था हमें नहीं पता, लेकिन होता यही है सरकार को कवर भी देना पड़ेगा अपने ऑफिसर्स को। जो लोग इस सेल में इन्वॉल्व होंगे सरकारी बाबू, उनको थोड़ी सी हिफाजत भी देनी पड़ेगी। और किससे? उन संभावित ट्रांजैक्शन के बाद होने वाली विच हंट से। विच हंट का मतलब क्या है, किसी विच को आप ढूंढ रहे हो, किसी आदमी को बलि का बकरा बना रहे हो, बस पकड़ना है आपको। तो कह रहा है उस चीज़ से बचाने के लिए जो जो करते हैं ऑडिटर्स और इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज, है ना, सीबीआई है, सीएजी है, ये ऑडिटर्स हैं, है ना। तो कह रहे हैं सरकार को ये काम भी करना होगा कि अपने ऑफिसर्स को बचाए, क्योंकि ये अच्छा काम है लेकिन इसमें गलती होने के चांसेस होते हैं, तो कवर देना होगा सरकार को। अच्छा, चौथा काम क्या करना होगा, सीक्वेंस करना होगा सेल्स को। सेल्स को एक के बाद एक रखना होगा, ऐसा नहीं है एक साथ सबका सब बेच दे, है ना। सीक्वेंस करके सेल को रखना होगा, सो that ताकि economy does not face shocks और क्रिएट मोनोपोलीज। ना तो इकोनॉमी फेस करे किसी झटके को और ना ही क्रिएट करे मोनोपोली को, है ना। ना तो कोई झटका आए इकोनॉमी को और ना ही अडानी सारी कंपनियां एक साथ खरीद ले, समझ गए ना। यहाँ क्रिएट आपकी वर्ब नहीं है, डज नॉट फेस और डज नॉट क्रिएट मोनोपोली। अच्छा, कह रहे लास्ट में सबसे मोस्ट ऑफ ऑल सबसे ज़्यादा जरूरी चीज़, manage electoral pressures in jurisdictions where these units would be located. सरकार को मैनेज भी करना पड़ेगा चुनावी दबाव को उन एरियाज में जहां पे यूनिट्स लोकेटेड होंगी, है ना। बिहार की कंपनी बेच रहे हो तो बिहार के लोग आपको चुनाव में वोट नहीं डालेंगे। सरकारी बैंक को बेच रहे हो तो बैंक की तैयारी करने वाले बच्चे आपको वोट नहीं डालेंगे। तो ऐसे चुनावी प्रेशर को भी सरकार को मैनेज करना पड़ेगा ऐसे डोमेन्स एरियाज में जहाँ पे ये यूनिट्स लोकेटेड हैं, समझ गए ना। तो इसने पांच काम, काम गिना दिए। कॉन्फिडेंस को बिल्ड करो, वैल्यूएशन सही से करो, अपने अफसरों को बचाओ क्योंकि बाद में उनको एजेंसियां पकड़ेंगी। सीक्वेंस करो सेल को, एक के बाद एक बेचो ताकि इकॉनमी पे दबाव ना पड़े, और मैनेज करो अपने प्रेशर को, कहीं चुनाव के प्रेशर में आकर के कोई सेल जो है रुक ना जाए आपकी। अब आ जाओ सब देखने वाले वर्ड्स। सेमलेस मतलब दिखावा, इसके लिए एक वर्ड होता है फुसैट, इसको फैकेट लिखा जाता है, बोला जाता है फुसैट, है ना। अ, इसका मतलब होता है दिखावा या मुखौटा। ज्यूरिसडिक्शन मतलब अधिकार क्षेत्र। इलेक्ट्रोल प्रेशर मतलब चुनावी तनाव। बढ़े आगे, लोकेटेड मतलब स्थित होना। कह रहा a single controversial transaction could scuttle the momentum behind such a plan and India can ill afford it. कह रहा है एक छोटी सी भी कॉन्ट्रोवर्शियल ट्रांजेक्शन ना, एक छोटी सी भी विवादास्पद देन लेन जो है वो स्कटल कर देगा, डुबो देगा पूरी रफ्तार को, मोमेंटम को, ऐसे एक प्लान के पीछे की। और इंडिया इल अफोर्ड करेगा इस चीज़ को, इंडिया बिल्कुल भी अच्छे से अफोर्ड नहीं कर पाएगा इस चीज़ को, बैडली अफोर्ड करेगा, है ना, समझ गए ना। अगर छोटी सी भी अगर गलती हो गई तो पूरा मोमेंटम, पूरी नाव डूब जाएगी और इंडिया इस चीज़ को आज अफोर्ड नहीं कर सकता। इंडिया को कैसे भी करके प्राइवेटाइजेशन करना ही है, आगे बढ़ना ही है। अ, अब इस सेंटेंस पे देखने वाले वर्ड्स, स्कटर करना मतलब डुबो देना, है ना, to cause something to fail या सिंक, किसी चीज़ को फेल करवाना। इल अफोर्ड या बैडली अफोर्ड एक ही बात है। इल जब एडवर्ब बनता है तो बैडली का काम करता है, इल अफोर्ड करना मतलब नहीं सह पाना। लंबा था आज का आर्टिकल, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड भी था, थोड़े से वर्ड्स भी हैवी थे, है ना। आई थिंक समझ गए होंगे अब। एक लाइक और एक शेयर देकर के बढ़ो अपने क्विज की तरफ। चलो आ जाओ। कह रहे the world economy has found itself in a state as desperate, desperately, hopeful या होपफुली, और बीच में फिर एज, है ना। It did after World War two और ग्रेट डिप्रेशन ऑफ 1929। दुनिया भर की अर्थव्यवस्था ने अपने आप को पाया है एक स्टेट में, अवस्था में, जो कि उतनी डेस्परेट है इन चारों में से जो भी है, जितनी ये हुआ करती थी वर्ल्ड वॉर टू और ग्रेट डिप्रेशन के बाद। समझ गए? देखो वर्ल्ड वॉर टू और ग्रेट डिप्रेशन के बाद में होप की तो कोई बात है ही नहीं, कोई आशा की तो बात है ही नहीं। तो वर्ल्ड इकॉनमी आशा विहीन स्टेट में है ना, निराशाजनक स्टेट में है। तो मेरे पास अगर सही, सही आंसर होगा वो सी या डी तो नहीं हो सकता, होपफुल या होपफुली का कोई कनेक्शन नहीं है। अब देखो ध्यान से, अगर स्टेट के लिए लगाऊँ तो लगा दूँगा डेस्परेट, अगर फाउंड के लिए लगाऊँ तो लगा दूँगा डेस्परेटली। लेकिन आप अपने आप को डेस्परेटली फाउंड करने की बजाय ये आपको ज़्यादा जमेगा, आप एक डेस्परेट स्टेट में पाए गए, आपने अपने आप को पाया निराशाजनक रूप से, या आपने अपने आप को पाया निराशाजनक स्टेट में। अगर इस नाउन के लिए एडजेक्टिव लगाया जाए तो ज़्यादा आपको सही लगेगा। समझ रहे हो मेरी बात को? डेस्परेटली भी हो सकता था अगर वर्ब के हिसाब से चलें, लेकिन मीनिंग के हिसाब से डेस्परेटली का कोई मीनिंग नहीं निकल रहा। आप निराशाजनक रूप से थोड़े ना पाते हो अपने आप को, आप किसी निराशाजनक स्टेट में अपने आप को पाते हो। समझ गए ना? ग्रामर के हिसाब से बी सही है, लेकिन मीनिंग के हिसाब से ए को हम प्रेफर करेंगे इस केस में। आगे आ जाओ।
The poor of the world have, has been, has या हैव बीन एक्सपीरियंसिंग। ये कॉन्सेप्ट मैंने आज नहीं करवाया, लेकिन कॉमन प्लूरल नाउन है, अक्सर ये आता रहता है। दुनिया भर के द पुअर, द पुअर मतलब सभी के सभी गरीब लोग, उनकी पूरी की पूरी जाति। कह रहे जो गरीब लोग हैं ना, उनकी पूरी जो क्लास है, और किसकी, पूरी दुनिया की, वो एक्सपीरियंस कर रही है। अब देखो इस काम को प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस में किया जा रहा है, तो पुअर के लिए वर्ब आएगी प्लूरल, तो यहाँ पे मैं लगाऊंगा हैव बीन, समझ गए ना, हैव बीन तो आ ही गया, वर्ब की आईएनजी फॉर्म रखी है। तो दुनिया भर के लोग एक्सपीरियंस कर रहे हैं पुअर लोग, और किसको, एक टॉर्चुअस को, टॉर्चुअसली, टॉर्चुअस या टॉर्चुअसली डेफिशिएंसी को, एक दर्दनाक कमी को। डेफिशिएंसी मतलब कमी। अब देखो कमी टॉर्चुअस नहीं होती, कमी टॉर्चुअस होती है, जो आपको टॉर्चर करे। ऐसी कमी है कि आप पेनफुल है आपके लिए ना, आपके पास खाने को नहीं है, रहने को नहीं है, जॉब नहीं है। तो यहाँ पे हम टॉर्चुअस की बात नहीं कर रहे, कॉम्प्लिकेटेड की बात नहीं कर रहे, हम पेनफुल की बात कर रहे हैं। तो दुनिया भर के गरीब अपने आप को पा रहे हैं बहुत ही पेनफुल कमी में, जो है संसाधनों की, एज क्योंकि अब देखो हेडवेज, एक्सचेकर्स, इनफ्लोज या ट्रैक्ट्स, कह रहे हैं इन चारों में से जो पूरी दुनिया में है वो सब के सब हैं डायर स्टेट में, एक बहुत ही ख़राब अवस्था में। डायर स्टेट आपने कई बार पढ़ा है, इसका मतलब होता है बहुत ही ख़राब अवस्था। अब देखो लोग गरीब हैं तो ख़राब अवस्था में कौन होगा, मतलब सरकारी खजाने, समझ रहे हो मेरी बात को, सरकारी खजाने ख़राब अवस्था में है। ट्रैक्ट का मतलब होता है भूभाग, इनफ्लो का मतलब होता है आपकी जो है इनकम, एक्सचेकर का मतलब होता है सरकारी खजाना, हेडवे का मतलब होता है प्रोग्रेस। यहाँ पे सबसे अप्रोप्रिएट लगेगा आपको एक्सचेकर। कह रहे क्योंकि दुनिया भर के सरकारी खजाने बहुत ख़राब अवस्था में हैं और उनके पास नथिंग है, उनके पास हैव नथिंग, उनके पास कुछ भी नहीं है, है ना। और क्या नहीं है, टू, अब देखो टू के बाद लिखना है bolster, cash on, bank on और हिंज एट, इन चारों में से एक काम को करने के लिए, और कब, ना मौजूदगी में रेवेन्यू इनफ्लोज की। तो उनके पास कुछ भी नहीं है भरोसा देने के लिए, निर्भर करने के लिए इस ना मौजूदगी में, एब्सेंस में जो रेवेन्यू की कमाई की होती है। तो उनके पास कमाई नहीं हो रही, इस एब्सेंस में उनके पास कोई भी चीज़ नहीं है जिस पे वो निर्भर करें, डिपेंड हो। तो यहाँ पे आना चाहिए डिपेंड ऑन, अब डिपेंड तो है नहीं, तो कैश ऑन लिखा हुआ है, बैंक ऑन लिखा हुआ है। बैंक ऑन डिपेंड ऑन का एक सिनोनिम है, bank on, cash on, capitalise on, है ना, सबके सब जो है हिंज ऑन, सबके सब सिनोनिम होते हैं। हिंज भी ठीक है, लेकिन हिंज के बाद में एट नहीं आता तो गलत हो गया। कैश ऑन का मतलब होता है किसी चीज़ का फ़ायदा उठाना, वो है ही नहीं यहाँ पे। बोल्स्टर का मतलब होता है किसी चीज़ को सपोर्ट करना, समझ गए ना, इसका भी कोई मीनिंग नहीं है। इनके पास कुछ भी नहीं है बैंक ऑन करने के लिए, रिलाई करने के लिए इस कमी में रेवेन्यू इन्फ्लोज की। आई थिंक समझ में आ गया होगा। चलिए मुलाकात लूँगा कल की वीडियो में। अपनी जो है ना शेड्यूल को सेट करो, चार बजे वीडियो आती है, चार बजे फ्री होके बैठो, पाँच बजे बैठो, छः बजे बैठो, लेकिन वीडियो को मिस मत करो। खुद से जिस दिन आर्टिकल पढ़ने लग जाओगे उस दिन से जब तुम मिस करोगे वीडियो को, मुझे भी अच्छा लगेगा, पर पहले पढ़ने के काबिल हो, रोज़ मेहनत करके। चलिए साइनिंग आउट।